भारतिये प्रशासनिक सेवा की सबसे पहली महिला अधिकारी अन्ना राजम जॉर्ज एक प्रशासक के रूप में काम करते हुए इस करमशील महिला ने देश में नारी सामर्थ्य और नारी क्षमता का एक नया आयाम उजागर किया 1950 के आसपास अन्ना राजम जॉर्ज का आईयस अधिकारी बनना देश में स्त्री मुक्ती के संघर्ष में एक विशेश रूप से उल्लेखनी ये घटना थी लीक से हटकर अपने भविश्य के बारे में आप निरणा लेनी का साहस अन्ना राजम जॉर्ज ने ऐसे समय में दिखाया जब इस देश में महिलाओं के लिए रोजगार के अवसर गिने चुने ही थे आईएस की लिखित परिक्षा में सफलता के बाद जब अन्ना राजम जॉर्ज संघ लोग सेवा आयोग में इंट्रिव्यू देने आई तो उन्हें पुरुषों के इस मांसिक अवरोध का एहसास हुआ उन्होंने राज्य और केंद्र सरकार में अवर सचिव से संयूत सचिव तक विभिन पदों पर काम करते हुए हर क्षित्र में अपनी निर्णा लेने की क्षमता, चरित्र की द्रढता, योग्यता और आत्म विश्वास की गहरी छात छोड़ी